चुनावी महौल लखनों में बन चुका है, 20 मई को यहां पर मतदान है, इसे बीच लोकसभा चुनाओ हो या फिर विधान सबा चुनाओ, एक चुनावी किस्सा यहां की गलियों में हमेशा चर्चित रहता है, जिसमें कहा गया है कि लखनों में आशिक कम है और मरीज जादा, आकर क्या है यह किस्सा, क्यों है इतना चर्चित, जिसकी दुनिया भर में चर्चा होती है, यही जानने के लिए देश के जानने माने इतिहासकार डॉक्टर रवी भट के पास आपको ले चलते हैं। लखनों नगर महापालका जो है, वो 1884 के अंदर लखनों मुनिस्पल बूर्ड के नाम से इस्टेबलिश होई थी, वो बाद में चलके लखनों नगर महापालका हो गई, तो यह करीब 1920 की बात है, कि यहाँ पर लखनों नगर पालका का चुनाओ हो रहा था, और उस लखनों में यहाँ पर एक बहुत मशूर तवाइफ वहा करती थी, उनका नाम था दिलरुबा, दिलरुबा के कोटे की रौनकी थी, कि वहाँ पर बड़े बड़े राजे रजवाले के लोगों का जमगट लगा रहता था उसकी महफनों के अंदर, और उसकी पॉप्रिटी बहुत ज़्यादा थी, लखनों के अंदर, यह यहाँ कहाँ कि वह सबसे ज़्यादा मशूर उस समय की तवाइफ वह वहा करती थी, वह तवाइफ रहते ज़्यादे हैं, बहुत पॉप्लर हो जाते हैं, तो उनकी फैन फॉलूइंग बहुत गदब की होती है, और अक्टर इसी तक से, इसी on the same lines उसकी भी बहुत ज़्यादा पॉप्लरेटरी थी, अब पता नहीं किस वज़े से हैं, शायद उसको लगा कि मेरे हाथ में कुछ पावर भी होनी चाहिए, तो उसने यह डिसाइड किया कि इस बार हम चुनाओ लड़ेंगे, अब जब उस ते चुनाओ लड़ने का फैसला सुनाया लोगों को, तो उस समय बाकी जो तमाम लोग जो होते हैं, जो election लड़ना चाहते थे, और politics के हिस्से पहले से ही थे, उनलों की हिम्मत नहीं पड़ रही थी, उसकी popularity को देखते हुए, कि उसके सबने election लड़ेंगे, तो हार जाएंगे, आखिर मे एक उसी समय वहाँ पर, चौक में, यह चौक में रहती थी, और चौक में ही एक बेरीगेट के पास में ही, रहते थे एक हकीम बहुत थी, वो भी काफी famous हकीम थी, उनका नाम था हकीम शम्सुत दीन, तो हकीम शम्सुत दीन के दोस्तों ने बहुत प्रशर बिनाया, कि अरे आप तो कमसे हम रड़ गये बिना लड़े कैसे वो एक अच्छी बत नहीं होगी लखनों के लिए, और हम नहीं चाहते हैं कि कोई तवाइफ एलेक्शन जीत क्या है, कोई आदमा आप आई लड़ गये, तो फिर हकीम शम्सुत दीन ने अपने दोस्तों के प्रशर का अगे ह ज़ारों पर एक नारा लगवा दिया, लिखवा दिया, जो था कि हैं लखनों के तमाम वोटरों को हिदायत, हैं लखनों के तमाम वोटरों को हिदायत, दिल दें दिलरुबा को, वोट दें शम्सुत दीन को, अब ये नारा इतना बढ़िया था कि सब की जबान पर चल गया बच्चा बच्चा इसको इस नारे को बोलने लग गिया कुछ नारे ऐसे होते हैं जिनका की वोटरों पर बहुत ज्यादा इंपक्ट परता है इसका नतिज़ इसकी खबर जब दिलरुबा को लगी कि भाई ये तो नारा कही हमें हराना दे तो उसमें एक नारा दूसा लिखाया उसने लिखाया नारा लगनों की दिवारों पर कि है लगनों के वोटरों को हिदायत है लगनों के वोटरों को हिदायत वोट दीज़े दिलरुबा को और नफ दीज़े हकीम शमसुद्दीन को जब election का result आया और दिल्रुबा बुरी तरिके से election हार गई और हकीम शमसुद्दीन election जीद गई इसके उपर दिल्रुबा जो थी उनको मुबारक बाद देने गई इस election से एक बाद तो साबित हो गई है कि लखनौ के अंदर आशिक कम है और मरीज जदा है लखनौ से अंजली सिंगराच पूद की रिपोर्ट लोकल 18